Ilti lana tv farming channel देख रहे सभी किसान भाइयों को हमारी तरफ से प्यार भरी सत श्री अकाल, नमस्कार किसान भाइयों, हम आपका स्वागत करते हैं इस चैनल पर। जो भाई नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी वाला बटन तो ज़रूर दबाएं। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे पोल्ट्री के बारे में, देसी मुर्गी के बारे में कि इससे हम कैसे मुनाफा ले सकते हैं, कैसे इसका रख रखाव है जो हमें करना चाहिए। आज हम स्पेशल तौर पर पहुंचे हुए हैं देवीगढ़ रोड फुनरहेड़ी, जिला पटियाला के छोटे से गांव में, जहां पर एक नौजवान वीर जसनप्रीत सिंह जो जो कि अच्छी तरह से देसी मुर्गी का जो धंधा है उसको चला रहे हैं, उनसे बातचीत करते हैं हम। जशन भाई, हम आपका स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर।
नमस्कार जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है हमारे फार्म पे पहुंचने का। आपकी सारी टीम का बहुत बहुत धन्यवाद जी।
जशन भाई साहब, हमें पहले ये बताइए कि आप देसी पोल्ट्री फार्म में कब आए, क्यों आए?
हमें लगभग जी इस लाइन में डेढ़ साल हो चुका है जी। आप जानते थे पहले लॉकडाउन की वजह से बहुत सारे नौजवान बेरोज़गार घूम रहे थे और हमने भी सोचा एक दिन ऐसे ही घर बैठे बैठे कि ना कुछ करने से कुछ ना कुछ तो करें। तो हम घर पे बैठे बैठे यूट्यूब पे आपकी वीडियो के ज़रिए हमने थोड़ी सीख ली और और भी बहुत सारी वीडियोस देखी, जिससे हमें थोड़ा सीख मिली कि ये बर्ड हमें ये धंधा करना चाहिए। और फिर हमने थोड़े से बर्ड से ये शुरू किया और आज हमारे पास लगभग बाईस सौ से पच्चीस सौ बर्ड है हमारे पास।
हम बातचीत करें अगर कि इस काम को करने के लिए आपको किसी ने रोका टोका तो नहीं, क्योंकि आप पहले इस काम में नहीं थे?
नहीं जी, रोका टोका तो ऐसे घर वाले पहले पहले तो थोड़ा सा बोलते ही हैं कि ये काम क्यों कर रहे हो, ये अच्छा लगता है, स्मेल आएगी, ये है वो है। तो फिर भी हमने उनको थोड़ा इग्नोर किया, चलो आ, कि नहीं हम हमने करना है, ज़िद होती है कि हमने करना है हमें। तो आज वो हमारे साथ हैं कि चलो अच्छा काम है हमारा, अच्छा चला है, तो आज हमारे सपोर्ट करते हैं घर वाले भी कि अगर और भी काम बढ़ाना है तो बढ़ा लो। हाँ जी।
आपने कितने वर्ड से शुरू किया था? छोटे वर्ड से शुरू किया था या बड़े वर्ड से शुरू किया था?
हमने तकरीबन जी तैंतीस बर्ड से शुरू किया था, जो कि कड़कनाथ बर्ड था। उससे हमने तैंतीस बर्ड से शुरू करके फिर हमने सौ और दो सौ डबल एफ जी बर्ड और डाला और धीरे धीरे फिर बढ़ता बढ़ता आज हमारे पास बाईस सौ से पच्चीस सौ बर्ड है।
ठीक है, आप अब देसी का ज़्यादा कर रहे हो फिर?
हाँ जी हाँ, बिल्कुल देसी का हम डबल एफ जी और आर आई आर का ज़्यादा कर रहे हैं और कड़कनाथ का भी हमारे पास चूज़ा अवेलेबल है जी।
आप भाई साहब, आपने देसी का वर्ड क्यों चूज किया कि आपने इस वर्ड पर ही काम करना है?
आ, देसी बर्ड पे ये है जी, इसमें लॉस के चांस बहुत ज़्यादा कम है जी। लॉस के चांस ऐसे है कि इसमें कोई ज़्यादा लॉस नहीं होता। मुना अगर लो लॉस होने के चांस होते भी हैं तो मुनाफा थोड़ा है कम हो जाएगा, लेकिन लॉस नहीं होगा आपको कभी भी इस काम में। तो आपका खर्चा पूरा हो जाएगा लेकिन लॉस नहीं होगा इस काम में।
आपको कभी लॉस हुआ इस काम में?
नहीं जी, देखो शुरू शुरू में दिक्कतें तो आई, लेकिन लॉस तो आज तक नहीं हुआ जी।
लॉस तो नहीं हुआ आज तक। हाँ जी।
पूरा हो जाता है फिर जो हमारा खर्चा लगा हुआ था शेड पर भी हम खर्चा कर देते हैं ना, वो पूरा खर्चा हमारा बर्ड जो कर जाता है।
बिल्कुल जी, अच्छे तरीके से बर्ड की देख रेख करोगे, संभाल करोगे तो बर्ड खर्चा अपना पूरा कर जाता है, बर्ड अपना खर्चा रखता नहीं है। ये तो ऐसा है गाय भैंस की तरह है, जितना पाओगे उतना दूध चोलोगे, ऐसी है, इसको जितना फीड डालोगे उतना ही इसके मुनाफा ले लोगे।
हमें हमारी फार्म की मैनेजमेंट के बारे में बताइए, कितनी जगह में हमारा ये फार्म है और इसमें कितने बर्ड हैं, कैसे कैसे बर्ड हैं?
ये हमारा फार्म जी सत्तर बाई तीस का फार्म है और इसमें हम बड़ा बर्ड तो रखते नहीं हैं, हम तकरीबन छोटा बर्ड एक मंथ से लेकर दो मंथ तक इसमें पालते हैं और फिर सेल कर देते हैं। यहाँ इस फार्म में तकरीबन मान के चलिए कि तीन हज़ार बर्ड आसानी से आ जाता है। हाँ जी।
भाई साहब, हमें ये बताइए कि हमने इस बर्ड की साम संभाल कैसे करनी है, क्या क्या सावधानी हम बरत सकते हैं इससे ताकि जो इसकी अच्छी देखभाल हम कर सकें।
देखो जी, ये देसी बर्ड है, इसकी ज़्यादा देख रेख तो करने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। बस ये है कि थोड़ा टेम्परेचर का, जब बच्चा होता है तो टेम्परेचर का मैनेजमेंट थोड़ा करके रखिए और कोई भी सीधी हवा वगैरह जैसे ना आए, जैसे पल्लड़ लगा हुआ है आप देख सकते हो, थोड़ा सा इसको डाउन करके मतलब रखिए कि सीधी हवा अंदर ना आए। और इससे ये होता है कि जब सीधी ठंडी हवा इसको लगेगी तो एक सीआरडी की प्रॉब्लम होती है, जो ज़ुकाम वगैरह की होती है, वो बर्ड को आ जाती है, उससे फिर दिक्कतें बढ़ जाती है। तो यही है, छोटी छोटी सावधानियाँ रखनी चाहिए। वैसे तो कोई दिक्कत आती नहीं है, समय समय पर इसको दवाइयाँ एंटीबायोटिक वगैरह देनी चाहिए, बाकी वैक्सीन वगैरह करनी चाहिए, कोई इसमें ख़ास संभाल साम संभाल की ज़रूरत नहीं होती।
फीड का क्या प्रोसेस रहता है भाई साहब, इसे कितने समय दिन में फीड देनी चाहिए या फीड के साथ कुछ और भी हम दे सकते हैं?
देखो जी, फीड के साथ हम तो इस बर्ड को तैयार करते हैं जैसे सेल करने के लिए, हम तो इसको फीड ही डालते हैं। और मुर्गियों को हम अजोला वगैरह, हमारे शेड के पीछे अजोला ग्रास है और हम उसे मुर्गियों को फीड में तकरीबन तीस परसेंट अजोला दे देते हैं खाने में, उससे वो स्वस्थ भी रहती हैं और अंडा का जो क्वालिटी होती है वो अच्छी होती है। बाकी हम इसको देसी चूज़े को तो कंटिन्यू एक मंथ तक तो मार्केट फीड ही यूज़ करते हैं। इससे ये होता है कि चूज़ा थोड़ा ग्रोथ में भी अच्छा दिखता है और कोई बीमारी वगैरह भी जल्दी चूज़े को नहीं पकड़ती।
हमें ये बताइए कि हम मीट पर्पज़ पर काम करें या अंडे पर करें ताकि जो हम अच्छा मुनाफा जो ले सकें।
वो तो देखो जी, जैसा एरिया है उस हिसाब से काम शुरू करना चाहिए। किस एरिए में मीट की ज़्यादा मांग रहती है, किस एरिए में अंडे की ज़्यादा मांग रहती है। अपने जो भी जैसे अपना बजट है उस हिसाब से भी काम करना चाहिए। अंडे के लिए थोड़ा बजट हमें ज़्यादा चाहिए क्योंकि अंडे के लिए हमें मुर्गी को तकरीबन चार से पाँच छः मंथ तक पालना पड़ता है। उसमें फीड का खर्चा वगैरह चार मंथ तक अपने खुद के पास से लगाना पड़ता है। और जो ये मीट के लिए है, ये हमारा बर्ड तकरीबन दो मंथ में रेडी हो जाता है और दो मंथ में हमें अच्छा खासा मुनाफा दे जाता है।
अगर हम अंडे देने वाली मुर्गी की बात करें, वो एक दिन में कितने ग्राम या कितने रुपए की फीड खा सकती है?
देखिए, ये तो ऐसा है कि जब जब बड़ा बर्ड होता है तो उस हिसाब से फीड खाता है। हम हम हमारे पास चार्ट है जी, और आप स्क्रीन पर भी दर्शकों को दिखा देना कि हम इस चार्ट के मुताबिक ही फीड डालते हैं बर्ड को। और जैसा मान लीजिए कि अंडे वाली मुर्गी है, उसको हम 100 से 120 ग्राम फीड डालते हैं और विद अजोला ग्रास डालते हैं। और जब अजोला ग्रास डाल देते हैं तो फीड तकरीबन हम 80 से 90 पर ग्राम फीड डालते हैं बर्ड को। हाँ जी।
देसी अंडे की बात करें, सर्दियों के मौसम में किस रुपए पर बिक जाता है, जैसे सेल करने में कोई दिक्कत तो नहीं आती?
नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं, सेल करने में कोई दिक्कत नहीं आती। कस्टमर तो हमें एडवांस पैसा दे के जाता है कि हमारा रख लेना, हमारा रख लेना, क्योंकि मार्केट में अब जाओगे, मार्केट में बहुत सारे डुप्लीकेट प्रोडक्ट मिल रहे हैं। तो जो भी हमारे पास कस्टमर आता है उसकी आंखों के सामने हम अंडा उठा के देते हैं, उसको भी तसल्ली होती है। फिर वो पैसा लगाने के लिए कोई झिझक नहीं करता, चाहे उसके पंद्रह रुपये मांग लें, चाहे बीस रुपये मांग लें, वो झिझक नहीं करता कभी भी। हाँ, तो हम वैसे तो हमारा रेट नॉर्मल ही है, हम लूट खो में कोई ज़्यादा वो नहीं रखते, क्योंकि कम कमा लो अच्छा कमाओ, ठीक है जी। हम तकरीबन दस रुपये बारह रुपये हमारा रेट रहता है अंडे का।
ठीक है, कहने का मतलब कि कोई दिक्कत हमको नहीं आती इसके।
हाँ जी। बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आती। बस मैनेजमेंट का मैं मैंने आपको बताया कि तकरीबन पंद्रह दिन तक केयर कर लो जानवर की, उसके बाद आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपका बर्ड पंद्रह दिन में ही अच्छा नहीं चला तो आगे जाके भी क्या चलेगा वो। हाँ जी।
भाई साहब, देसी मुर्गी के बारे में बताइए जी, गर्मियों में सर्दियों में कितना कितना वेट किस किस मंथ में गेन करती है?
देखिए जी, जो डबल एफ जी बर्ड है, ये अगर हम इसे वेट के लिए रखते हैं, ये पचवंजा से साठ दिनों में मतलब कि दो मंथ में रेडी हो जाता है, अगर हम इसे फीड पर पालते हैं। तो ये गर्मियों में तकरीबन मान के चलिए कि साठ से सत्तर दिन ले लेता है, सत्तर दिन ले लेता है, पचहत्तर दिन ले लेता है। लेकिन उसके मुकाबले सर्दियों में ये पचास से साठ दिनों में रेडी हो जाता है मीट के लिए। हाँ जी।
किसान भाई साहब, आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा। हमारे किसान भाइयों को ये बताइए कि हमारे पास सेल के लिए क्या क्या होता है।
हमारे पास सेल के लिए जी ये अपना देसी बर्ड है जो चिकन के लिए, ये भी अवेलेबल रहता है। कितनी भी क्वांटिटी में कहाँ भी चाहिए हो हम डिलीवर कर देते हैं कस्टमर को। और हमारे पास देसी चूज़ा जैसे R I R, double F G और कड़कनाथ, इसका एक दिन का बच्चा, पाँच दिन का बच्चा, दस दिन का बच्चा, जैसी भी कस्टमर की डिमांड हो हमारे पास अवेलेबल रहता है। और जहाँ भी डिलीवरी चाहता हो कस्टमर वहाँ हम डिलीवरी कर देते हैं, लेकिन क्वांटिटी होनी चाहिए जी।
सो भाई साहब, आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा। हम आपका धन्यवाद करते हैं, आप हमारे चैनल पर आए और अच्छी जानकारी है जो हमारे भाइयों को दी।
धन्यवाद जी आपका भी और आपकी टीम का भी। मैं तो यही चाहता हूँ कि मेरे ज़रिए या आपकी चैनल के ज़रिए किसान भाइयों को जो बेरोज़गार घूम रहे हैं उनको भी थोड़ी इसमें मदद मिले, वो अपने रोज़गार कोई ना कोई छोटा रोज़गार शुरू कर सके, क्योंकि रोज़गार तो छोटे से ही बड़ा होता है। हाँ जी।
सो किसान भाइयों, हमने बातचीत की है जसनवीर जी से, जिन्होंने हमें बहुत सारी देसी पोल्ट्री के बारे में जानकारी दी। जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नई वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद।